हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। दोस्तों आप देख रहे हैं स्टूडेंट पॉइंट। दोस्तों जैसे कि हर वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आपको बताता हूं कि अभी तक हमने hptet की प्रिपरेशन में chemistry और मैथ के 2022 से लेकर 2013 के पेपर सॉल्व कर चुके हैं और अब हम chemistry का कंटेंट पोर्शन कर रहे हैं जिसमें हमने नाइन्थ, टेंथ, सिक्स, सेवन्थ, एट्थ की जितना भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो हमने सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। और आपको इससे पिछली वीडियो में structure of atom मैंने आपको एक्सप्लेन किया था पूरा चैप्टर, पूरा चैप्टर उस चैप्टर से रिलेटेड ही जो और, अ, प्लस वन, प्लस, प्लस वन में उस चैप्टर के अंदर ही जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो हम आगे सॉल्व करेंगे। तो अब बात करेंगे वेव नेचर के, किसके इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर के बारे में और पार्टिकल नेचर के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले पिछले चैप्टर की समरी दे दूं कि पिछले चैप्टर में हमने क्या किया था, जे जे थॉम्सन ने सबसे पहले मॉडल दिया, उसके बाद बोहर ने मॉडल दिया, उसके बाद रदरफोर्ड ने मॉडल दिया जिन्होंने न्यूक्लियस की खोज की थी। जे जे थॉम्सन ने किसकी इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, ठीक है। उसके बाद आपके बोहर जी आए थे, बोहर जी ने रदरफोर्ड की कमी थी उसको पूरा किया था। उन्होंने, उन्होंने बताया था कि कैसे जो हमारा एटम है वो स्टेबल है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद जो वो बोहर आए, बोहर ने हमारे को क्या था, यूनी इलेक्ट्रॉन मॉडल था, वो सिर्फ एक हाइड्रोजन जैसे पार्टिकल, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन जैसे इलेक्ट्रॉन या पार्टिकल्स के ऊपर ही वो काम करता था, ठीक है। उसके बाद उससे भी उसके कई फार्मूले थे, मैंने वो फार्मूले आपको बताए थे। टोटल एनर्जी का फार्मूला था जैसे potential energy, kinetic energy, velocity, angular momentum, ठीक है, ठीक है, N H two pi angular momentum का जैसे। तो ऐसे कई फार्मूले मैंने आपको बताए थे कि जो इंपॉर्टेंट है उससे ही आगे निकलता है पार्टिकल नेचर और डी ब्रॉगली वेव इक्वेशंस वगैरह से निकलते हैं ये सारे कॉन्सेप्ट, वहाँ से रिलेटेड है कि क्या पार्टिकल नेचर और वेव नेचर। तो इसका क्या कॉन्सेप्ट है दोस्तों कि जब भी ना when charges particle is accelerated they produce electric field and magnetic field due and is called E M wave, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो क्या बोल रहा हूँ मैं, व्हेन चार्ज पार्टिकल क्या होता है, जब चार्ज पार्टिकल इज एक्सेलरेटेड, ठीक है, in the accelerated they produce electric field, ठीक है, and magnetic field is called electromagnetic waves, ठीक है। तो जब क्या करेंगे, जब चार्ज पार्टिकल है आपके, वो क्या है, वो क्या है आपकी इलेक्ट्रिक, जब एक्सेलरेट होंगे तो वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेंगे, जिसको बोलेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। चार्ज पार्टिकल क्या होंगे, जैसे चार्ज पार्टिकल के इलेक्ट्रिक फील्ड में, चार्ज पार्टिकल क्या प्रोड्यूस करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, और इसे क्या बोलेंगे, ई एम रेडिएशन बोलेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बोलेंगे, ठीक है। जो आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है, electromagnetic radiation है दोस्तों, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, ये शो करती है ड्यूअल बिहेवियर, ठीक है। जब चार्ज पार्टिकल क्या है, एक्सेलरेट होता है वो करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Radiation भी शो करता है ये, ठीक है। जो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Radiation ये प्रोड्यूस करता है, ठीक है, ये करता है शो ड्यूअल बिहेवियर। क्या करता है? शो ड्यूअल बिहेवियर। एक करता है ये वेव नेचर और एक करता है पार्टिकल नेचर, ठीक है। तो क्या करता है? ड्यूअल बिहेवियर शो करता है कि क्या, एक करता है वेव नेचर शो, एक करता है पार्टिकल नेचर। तो आपकी कुछ चीज़ें वेव नेचर से डिफाइन होती है, कुछ नेचर पार्टिकल से, पार्टिकल से डिफाइन होती है, पार्टिकल नेचर से। जैसे वेव नेचर से डिफाइन होता है डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस, और पार्टिकल से होता है black body radiation, photo electric effect, heat capacity, solid function in temperatures and line spectrum of hydrogen gas. क्या याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है जो मैं बता रहा हूँ। Show dual behaviour, wave nature से कौन से एक्सप्लेन किए जा सकते हैं? डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस, और पार्टिकल नेचर से कौन से शो किया जा सकते हैं? Black body radiation, photo electric effect and heat capacity of, of function in temperatures and line spectrum of line spectrum hydrogen. तो ये क्वेश्चन के साथ आपको पेपर में दोस्तों क्वेश्चन इस तरीके से आता है, पूछता है कि इसमें से कौन सा पार्टिकल नेचर से शो नहीं होता, तो उसमें से तीन ऑप्शन ये दे देगा, एक ऑप्शन आपको डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस का दे देगा, या ऐसे बोलेगा वेव नेचर से कौन सा शो नहीं होता, तो वेव नेचर से डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस दे देगा और बीच में कोई एक ब्लैक बॉडी Radiation लिख देगा और एक में लिख देगा कोई नहीं या सभी, ठीक है। तो क्या होगा उसमें, black body radiation wave nature से डिफाइन नहीं होता और एक्सप्लेन नहीं कर पाता ये। और पार्टिकल नेचर के कौन कौन सा एक्सप्लेन कर पाता है? Black body radiation, photo electric effect, heat capacitance and line spectrum of hydrogen gas. Wave nature कौन सा? डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस। तो आपको ये पता होना चाहिए दोस्तों। Wave nature of E M radiation सबसे पहले किसने बोला था? जेम मैक्सवेल 1870 में इन्होंने बोला था। E M wave, E electromagnetic wave theory दी थी इन्होंने, जेम्स मैक्सवेल, ये ध्यान रखिएगा। Electric field and magnetic field are perpendicular to each other and they perpendicular to propagation of waves. मतलब क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगी और एक किसके परपेंडिकुलर होगी, प्रोपोगेशन, प्रोपोगेशन ऑफ वेव्स के भी होगी, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये, ये, ये डायग्राम। अब मैं बताता हूँ इसमें समझाना क्या चाह रहा हूँ मैं। देखो फ्रीक्वेंसी किसकी, फ्रीक्वेंसी यहाँ से यहाँ को बढ़ रही है, ठीक है, लो फ्रीक्वेंसी से हाई फ्रीक्वेंसी। तो मतलब क्या है इसका, रेडियो वेव की सबसे कम फ्रीक्वेंसी, माइक्रोवेव की उससे ज़्यादा, इंफ्रारेड की उसके ज़्यादा, अल्ट्रा वायलेट की उससे ज़्यादा, एक्सरे की उसके ज़्यादा, गामा रे की सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है। और ये पेपर में क्वेश्चन आता है कि किसकी फ्रीक्वेंसी मिनिमम होती है या किसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है या किसकी वेवलेंथ। अब देखो वेवलेंथ कैसे चलती है, उल्टी चलती है दोस्तों। वेवलेंथ चलती है यहाँ से, तो इसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है, इसकी एक्सरे की उससे कम, अल्ट्रावायलेट की उससे कम, इंफ्रारेड की उससे कम, सॉरी हाई फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे हाई फ्रीक्वेंसी है ना, तो यहाँ जहाँ जहाँ हाई फ्रीक्वेंसी है वहाँ लो वेवलेंथ होगी। क्या होगी? लो वेवलेंथ होगी, मतलब यहाँ से वेवलेंथ क्या बढ़ेगी। जहाँ लो फ्रीक्वेंसी है वहाँ हाई हाई वेवलेंथ होगी, जहाँ हाई फ्रीक्वेंसी है वहाँ लो वेवलेंथ होगी। तो इससे यहाँ प्रूफ होता है कि फ्रीक्वेंसी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन इन्वर्सली प्रोपोर्शन होती है आपके लैम्डा के वेवलेंथ के, ठीक है। जब आपकी फ्रीक्वेंसी बढ़ती है तो लैम्डा वेवलेंथ कम हो जाती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, लो फ्रीक्वेंसी से बढ़ती है हाई फ्रीक्वेंसी की ओर। रेडियो वेव की सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी, माइक्रोवेव की उससे ज़्यादा, इंफ्रारेड की उससे ज़्यादा, अल्ट्रावायलेट की उससे ज़्यादा, एक्सरे की उससे ज़्यादा, गामा रेज की उससे ज़्यादा। तो इसको याद रखने की ट्रिक क्या है? Ram is visual if you do x-ray Ganga, ठीक है। Ganga, Ram is visual if you do x-ray Ganga. देखो राम मतलब रेडियो वेव्स, एम मतलब माइक्रोवेव्स, इज़ का मतलब इंफ्रारेड वेव्स, विजुअल मतलब जो इंफ्रारेड और अल्ट्रावायलेट के बीच बीच होती है विजुअल लाइट्स, विजुअल लाइट जिनको हम देख सकते हैं वो किसके बीच होती है? अल्ट्रा इंफ्रारेड और अल्ट्रावायलेट के बीच होती है विजुअल लाइट, ठीक है। और इनका पैटर्न कैसा होता है? विबग्योर उल्टा होता है, देखो इस तरीके से। सबसे पहले होता है red, orange, yellow, green, blue, indigos and violet, ठीक है। तो रेड की क्या होती है? लो फ्रिक्वेंसी होती है और वायलेट की सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होती है, ठीक है। मतलब रेड का क्या होता है? वेवलेंथ ज़्यादा होती है, वायलेट की वेवलेंथ कम होती है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो विजुअल यू से होता है अल्ट्रावायलेट, एक्सरे से होता है एक्सरे और गामा से होता है गंग, गंग, गंगा से होता है गामा रेज। तो अब मेरे को लगता है कि आप समझ रहे होंगे मेरे बात कि क्या है। लो फ्रीक्वेंसी यहाँ से चलती है, लो फ्रीक्वेंसी होती है किसकी? Radio wave, microwave, infrared, ultraviolet, x-ray और गामा रेज की। और हाई फ्रीक और हाई फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा किसकी होती है? गामा की। सबसे कम किसकी होती है? रेडियो वेव्स की। और मैं बोलूँ कि सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसकी होती है? जिसकी सबसे कम फ्रीक्वेंसी थी, मतलब रेडियो वेव की सबसे ज़्यादा क्या होती है? वेवलेंथ होती है। और सबसे कम किसकी होती है? गामा रे की, जिसकी हाई फ्रीक्वेंसी थी। तो फ्रीक्वेंसी किससे डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है? वेवलेंथ के, इन्वर्सली प्रोपोर्शन होती है वेवलेंथ की। अगर फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो वेवलेंथ कम है, ठीक है। तो आपको पता होगा विबग्योर, विब विबग्योर, विब विब ग्योर। देखो मैंने आपको पहले बोला विबग्योर, तो मैंने आपको पहले बोला है कि violet, indigos, blue, green, yellow, orange, red. तो देखो इसमें क्या है, रेड की क्या होती है? वेवलेंथ ज़्यादा होती है, इसलिए तो आपकी जो रेड होती है वो आपकी दूर से भी देखी जा सकती है। आपको इस तरह का क्वेश्चन मैं टेंथ की वीडियो में करा चुका हूँ कि क्या है, जो रेड लाइट है वो क्यों सिग्नल में होती है, रेड लाइट सिग्नल में रेड लाइट ही क्यों होती है, डेंजर का निशान रेड लाइट ही क्यों होता है, क्योंकि क्या होती है, इसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, इसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से दूर से भी हमें दिख जाती है, ये दूर से भी हमें दिख जाती है, ठीक है। तो देखो इसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, वायलेट की सबसे कम होती है, ठीक है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए विबग्योर, ठीक है। और ये भी मेरे को लगता है आप समझ गए होंगे दोस्तों, जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ इसे देख लीजिएगा, ठीक है।
रेडियो वेव की सबसे लो फ्रीक्वेंसी, गामा रे की सबसे ज़्यादा, गामा रे की सबसे कम वेवलेंथ और रेडियो वेव की सबसे ज़्यादा वेवलेंथ। वायलेट की सबसे, वायलेट की कम वेवलेंथ, सॉरी ज़्यादा वेवलेंथ, ज़्यादा फ्रीक्वेंसी और रेड की कम फ्रीक्वेंसी। वायलेट की सब कम वेवलेंथ, रेड की ज़्यादा वेवलेंथ। तो आपको ये पता होना चाहिए दोस्तों। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये बात समझ आई होगी। आगे चलते हैं, अब इससे रिलेटेड टॉपिक देख लेते हैं। इससे रिलेटेड थोड़े से को देख लेते हैं कि फ्रीक्वेंसी की यूनिट क्या होती है, हर्ट्स, हर्ट्स या वन बाय सेकेंड। वेवलेंथ की यूनिट क्या होती है, metre, centimetre, angstrom, one nanometre, one picometre, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, देखो ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जैसे मीटर वेवलेंथ की मीटर होती है, सेंटीमीटर होती है, एमस्ट्रॉन्ग, वो एमस्ट्रॉन्ग कितने का होता है, टेन रेस्ट पर माइनस टेन मीटर का होता है एमस्ट्रॉन्ग, ये आपको पता होना चाहिए। ये सीधा क्वेश्चन आ जाता है यूनिट्स का भी। वन नैनोमीटर क्या होती है, ten raised power minus nine metre होती है। वन नैनोमीटर कितना होता है, ten raised power minus nine metre, ठीक है। तो आगे आते हैं स्पीड। स्पीड क्या होती है, तीन, लाइट ऑफ स्पीड क्या होती है, three into ten raised power eight metre per second. Speed of light तीन, three into three into ten raised power eight metre per second, ठीक है दोस्तों। अब जाते हैं relations, velocity speed and velocity frequency speed and wavelength के बीच। देखो जो स्पीड होती है, speed of light is equal to frequency into lambda, frequency into lambda, तो frequency equal to C divide by lambda, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं कि जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शन है लैम्डा के, किसके, इन्वर्सली प्रोपोर्शन है लैम्डा के, ठीक है। अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो लैम्डा घटेगा, मतलब वेवलेंथ घटेगी। टाइम पीरियड क्या होता है, टी डिवाइड बाय वी, मतलब फ्रीक्वेंसी के किसका है, inversely T divide T equal to one divide by V, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और फ्रीक्वेंसी क्या होती है, number of oscillation divide by time taken. अगर आपके पास टाइम टेकन दिया है, टोटल टाइम दिया है और नंबर ऑफ ऑक्सीलेशन दिया है, तो आप फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं। जैसे कि आपको क्वेश्चन पेपर में आता है कि अगर ट्वेंटी हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, और वो टाइम ले रही है पाँच दस सेकेंड, ठीक है, ठीक है, तो आप निकालो इसकी फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, देखो नंबर ऑफ ऑक्सीलेशन कितने हैं, बीस, ठीक है। सॉरी क्वेश्चन किस तरह से आता है आपको कि अगर बी, अगर कोई चीज़ बीस बार वाइब्रेट हो रही है कितने में, फाइव सेकेंड में, तो आप इसकी फ्रीक्वेंसी निकालो। तो नंबर ऑफ ऑक्सीलेशन हो गए बीस, बीस और टाइम टेकन हो गया पाँच, तो पाँच चौका बीस, तो चार, फोर हर्ट्ज इसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन आता है, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन आपका आता है।
ठीक है दोस्तों। और कई बार क्या होता है, टाइम पीरियड दिया होता है, टाइम पीरियड दिया होता है, आपको क्या करना होता है, टाइम पीरियड निकालना होता है और फ्रीक्वेंसी दी होती है, तो time period one by frequency कर दो, वन बाय फ्रीक्वेंसी कर दो, मतलब आपको बीस हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी दी है, टाइम पीरियड निकालने को बोला है तो इसको वन बाय ट्वेंटी कर दो, इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। तो ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो मैंने कराए हैं वहाँ जाके आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, some important formula of Bohr मैं ये आपको करा चुका हूँ पिछली वीडियो में। ठीक है कि एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, H by N H divide by two pi. Radius of orbit क्या होता है, zero point five three divide by Z into N raise to N की पावर एन स्क्वेयर एम स्ट्रॉन्ग। ठीक है, calculation of velocity two point one eight into ten raise to power six divide into Z divide by N metre per second. और टोटल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी मैं बता चुका हूँ आपको दोस्तों। अब आ जाते हैं, बात करते हैं प्लैंक कांस्टेंट की। According to Planck the energy directly proportion to the frequency. तो प्लैंक क्या बोलता है कि एनर्जी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है फ्रीक्वेंसी के। ठीक है, फ्रीक्वेंसी के वी के। जब आप इसको डायरेक्टली प्रोपोर्शन का साइन हटाओगे तो वहाँ एच वी फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, E is equal to H frequency, जिसमें एच है प्लैंक कांस्टेंट। जब आपको पता है कि फ्रीक्वेंसी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी क्या होती है, मैं आपको पीछे बताया कि C is equal to frequency upon lambda, तो यहाँ से फ्रीक्वेंसी निकाल दो, सी अपॉन लैम्डा आ गया। ठीक है, तो यहाँ डाल दो सी अपॉन लैम्डा। ठीक है, डाल दिया C M upon lambda. Energy of one quantum of photon, one quantum of photon आ गया ये। Energy of number N number of quantum of photon कितना आ जाएगा, एन से इंटू कर दो तो आ गया एनर्जी ऑफ एन क्वांटम। तो एनर्जी ऑफ एन क्वांटम आ गया E is equal to N H C lambda. ठीक है, तो आपको अगर वन का बोले तो वन डालो यहाँ, एन की जगह टू का बोले तो टू डालो, थ्री का बोले तो थ्री डालो। ठीक है, तो ये इस तरीके से है दोस्तों। अब आ जाता है wave nature of E M radiation, जिसमें मैं आपको पीछे बता चुका हूँ कि पम जब हमारी एक्सलेट होता है चार्ज पार्टिकल तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, रेडिएशन प्रोड्यूस करता है, जो ड्यूअल बिहेवियर शो करता है। एक है वेव नेचर, डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस, और पार्टिकल नेचर में black body radiation, photo electric effect, heat capacity of solid in function of temperature and line spectrum of hydrogen. तो दोस्तों लाइन स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, तो मैं इसको अलग से वीडियो बनाऊंगा आपको। ठीक है, इसके बाद तीसरी वीडियो, इसके बाद एक वीडियो मैं करा चुका हूं अभी इस चैप्टर की structure of atom की, दूसरी ये वाली है, तीसरी इससे आगे आएगी, तो उसमें मैं जरूर बताऊंगा स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन के बारे में। आगे चलते हैं दोस्तों, थोड़ा ब्लैक बॉडी रेडिएशन देखो, यहाँ ब्लैक बॉडी रेडिएशन है तो इसका थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं। ब्लैक बॉडी रेडिएशन क्या होती है, when iron rods is heated in the heated it's become dull red to dark red blue. देखो कैसे जब आप हीट करते हैं ना किसी रॉड को तो सबसे पहले वो डल रेड होती है, तब वो डार्क रेड हो जाती है, तब वो ब्लू हो जाती है। ठीक है, तो अब आपको पता होगा, अब आपको पता होगा इसका मतलब क्या है। देखो इधर देखो रेड, ठीक है, तब थोड़ी डार्क रेड और तब ब्लू। इसका मतलब क्या है कि जब आप कोई चीज़ गर्म करते हैं तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, बढ़ रही है। तो यहाँ हाई फ्रीक्वेंसी की ओर जा रही है, लो फ्रीक्वेंसी से हाई फ्रीक्वेंसी। रेड थोड़ा डल, डल रेड का डार्क रेड हो जाता है, उसके बाद क्या हो जाता है, ब्लू, ठीक है। तो क्या है ये लो फ्रीक्वेंसी से हाई फ्रीक्वेंसी की ओर जा रही है, ठीक है। देखो it become dull red, dark red and blue as temperature increase. It mean radiation emit goes from lower frequency to higher frequency at temperature increase. मतलब जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है उसकी, बढ़ जाती है, low, lower to high. It means frequency of emitted radiation depend only on temperature from, from black body, ठीक है। तो इट्स मीन क्या होता है कि फ्रीक्वेंसी जो इमिट हो रही है रेडिएशन डिपेंड किस पे करती है, टेम्परेचर फ्रॉम ब्लैक बॉडी के लिए। अब मैं बोलूँ ब्लैक बॉडी है क्या, तो ideal body which emit and observe all frequency और इज कॉल्ड ब्लैक बॉडी। जो क्या करती है, इमिट कर देती है या ऑब्जर्व कर देती है फ्रीक्वेंसी, उसको बोलते हैं ब्लैक बॉडी, ठीक है। If the radiation emit from such body is known as the black body radiation. अगर वो इमिट कर रही है बॉडी को, उसको रेडिएशन को, तो उसको बोलते हैं ब्लैक बॉडी रेडिएशन, ठीक है दोस्तों। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है पर मैंने डाल दिया था। अब इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है आपका principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic quantum number, spin quantum number, ये क्या होते हैं। उसके बाद अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, ठीक है दोस्तों, हाइजेनबर्ग का जो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल था। उसके बाद आता है आपका Pauli exclusive principle, Hund principle, Hund's principle rules and Aufbau principle, तो ये है। और उसके बाद आता है आपका atomic structure of hydrogen spectrum, जो मैंने आपको पीछे बोला कि मैं आपको इसकी मैं अलग वीडियो लाऊँगा, अभी हम ये कर लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, पेपरों में आते हैं। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या होते हैं, it's tell principal energy shell और, और which the electron belong, it is the given the average distance of the electron from the nucleus. देखो जो आपका के एल एम एन है, जब आप लिखते हो ना वन एस टू, तो कैसे लिखते हो आप, one S two, two S two, two P two, two P six, तो ये क्या है, जो आपका वन है, टू है आगे, ये जो टू है, जब आप लिखते हो थ्री पी सिक्स, जो ये थ्री है ये क्या है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है। ये क्या है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, जिसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, के एल एम एन से करते हैं। किसे, के एल एम एन से। It tell the principal energy shell to which the electron belong, जिस शेल से इलेक्ट्रॉन बिलोंग करता है ये इसको रिप्रेजेंट करता है। It given the average distance of the electron from the nucleus, ठीक है, तो average from the distance represent करता है, एवरेज डिस्टेंस फ्रॉम न्यूक्लियस, ठीक है। तो ये होता है K L M N, principal quantum number. उसके बाद आता है एजिमुथल क्वांटम नंबर। मतलब आप ये सोच सकते हो कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या है, आपका देश कौन सा है, भारत देश है, मान लो देश आ गया। आ जाता है एजिमुथल क्वांटम नंबर, ये बोलता है आपका स्टेट कौन सी है, एजिमुथल क्वांटम नंबर बताता है आपकी स्टेट, इसको डिनोट करते हैं एल से, ठीक है, एल से, इसको डिनोट करते हैं एन से।
तो ये एजिमुथल क्वांटम नंबर क्या होता था आपकी स्टेट। तो मैं बोलूँगा कि स्टेट कौन सी है आपकी, तो ये बोलेगा सब शेल, ये था शेल, ये है सब शेल। तो ये किससे डिनोट होता है, S D F S P D F G. तो देखो मैंने क्या बोला, जब आप कैसे लिखते हो one S two, two S two, two P six, तो देखो ये क्या है, ये है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ठीक है। अब मैं एजिमुथल क्वांटम नंबर क्या है, ये एस, ये एस, ये पी क्या है, एजिमुथल क्वांटम नंबर है। क्या है, एजिमुथल क्वांटम नंबर, इनको बोलते हैं सब शेल, ठीक है। तो S P D F G ये क्या है, किसी कैसे डिनोट होते हैं, एस को लिखते हैं आप ज़ीरो, ठीक है, पी को लिख, पी को वन और डी को टू, इनकी वैल्यू होती है, थ्री, एफ की थ्री और जी की फोर, तो इस तरह से होती है दोस्तों, ठीक है। मैग्नेटिक क्वांटम नंबर क्या होते हैं, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जैसे जब मैग्ने एल जो एजिमुथल क्वांटम नंबर जब एस जीरो होगा, जब एस होगा, जब एजिमुथल क्वांटम नंबर जीरो होगा, सॉरी एस होगा, तो आपका जो आपका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है वो होगा ज़ीरो, और इसमें नंबर ऑफ ऑर्बिटल कितने होंगे, वन होंगे, ठीक है। तो आपको पता है एस में आपका कितने नंबर ऑफ ऑर्बिटल होते हैं, वन होता है, जिसमें आप दो इलेक्ट्रॉन भरते हैं सिर्फ, इसलिए इसको वन एस टू लिखते हैं, टू ही भरते हैं इसमें सिर्फ। और जैसे पी है, पी है तो इसका कितना होता है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, इसका कितना होता है पी का, तो इसको कितना होता है माइनस वन, ज़ीरो और प्लस वन, तो इसके थ्री ऑर्बिटल होते हैं, कितने होते हैं, थ्री ऑर्बिटल होते हैं इसके। तो आप इसलिए तो लिखते हो two S six, sorry two P two, two P six लिखते हो आप। इसका मतलब क्या है, इसके तीन ऑर्बिट में दो दो इलेक्ट्रॉन आते हैं, तो नंबर ऑफ ऑर्बिट कितने होते हैं पी के, तीन होते हैं, minus one, zero, plus one. उसके बाद मैग्नेटिक जब नंबर जब टू होगा आपका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, तो आपका सॉरी जब आपका एजिमुथल क्वांटम नंबर आपका टू होगा तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर कितने होंगे, minus one, minus one, minus two, minus one, zero, one, two, ठीक है। तो कितने नंबर ऑफ ऑर्बिट हुए ये, पाँच हुए, ये पाँच नंबर ऑफ ऑर्बिट हुए, इसलिए आप क्या लिखते हो थ्री डी टेन, तो इसके पाँच ऑर्बिट में दो दो इलेक्ट्रॉन भरते हैं, तो इसलिए दस होते हैं ये, दो दो, हर एक ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन भरते हैं, ठीक है। उस तरह से एफ का भी होता है दोस्तों। तो मुझे लगता है कि आपको समझ आ रहा होगा मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, ठीक है। तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, अब आता है स्पिन क्वांटम नंबर। तो स्पिन क्वांटम नंबर क्या होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव, हाफ पॉजिटिव और हाफ नेगेटिव है, सबके लिए ऐसा ही होता है। जो आपका एक ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन भरते हैं दोस्तों, वो क्या होते हैं, एक पॉजिटिव साइड को भरता है, एक नेगेटिव साइड को, मतलब उल्टी साइड को भरते हैं डायरेक्शन, एक सीधी साइड को एक उल्टी साइड को, तो ये होते हैं अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है दोस्तों। तो मुझे लगता है आपको ये क्लियर हुआ होगा। और जाता है अन Heisenberg uncertainty principle. Uncertainty principle क्या बोलता है, it state that it is impossible to determine simultaneously the exact position of exact momentum of electron. देखो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल बोलता है कि इम्पॉसिबल है इम्पॉसिबल है डिटरमाइन करना साइमल्टेनियसली क्या exact position and exact momentum of और मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। देखो कोई इलेक्ट्रॉन घूम रहा है ऑर्बिट में तो उसकी एग्जैक्ट पोजीशन क्यों कहाँ जैसे घूम रहा है अभी, और उसकी मोमेंटम भी एक साथ दोनों लगाना पता लगाना मुमकिन नहीं है, क्योंकि एक जब वो घूम रहा है अगर आपको यहाँ पता लगाना है परंतु तो घूम रहा है कंटिन्यू, तो आपको एक साथ उसका पॉइंट उसका क्या पोजीशन और एग्जैक्ट मोमेंटम पता लगाना मुश्किल है। उनके बीच जो फ़र्क आएगा अगर आप निकालते हो तो वो आएगा एच फोर पाई का, H divide by four pi का डिफरेंस आएगा, ठीक है। It rules out existence of definite path of trajectory. तो ये इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर में आया है कि अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल किस लिए, कौन सा प्रिंसिपल ट्रैक आपका जो ट्रेजेक्ट्री होती है, जो ट्रेजेक्ट्री होती है कि कौन सा पाथ उसने फॉलो किया घूमने के लिए। It rules out existence of definite path of trajectory of electron and other similar particle trajectory defined by location and velocity, ठीक है, defined by location and velocity, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया है कि it rules of out existence of definite path of trajectory, definite path of trajectory of electron किस, किस प्रिंसिपल की मदद से निकाली जा सकती है, अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की वजह से trajectory and similar particle trajectory defined by location and velocity. और ट्रेजेक्ट्री किससे डिफाइन होती है, उसकी लोकेशन और उसकी वेलोसिटी से होती है, ठीक है दोस्तों। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि किससे अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल हेल्प करता है ट्रेजेक्ट्री निकालने में इलेक्ट्रॉन की, किसकी मदद से, उसकी लोकेशन और उसकी वेलोसिटी की मदद से। आगे चलते हैं। तो देखो इसकी जो, इसकी जो पोजीशन होती है और इसकी वेलोसिटी होती है, उनके फॉर्मूले इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इन्हें ज़्यादा रटिएगा मत, बस देख लीजिएगा एक बार, आ जाए पेपर में तो लिख दीजिएगा। यहाँ पे वी होना था, यहाँ वी होना था, ठीक है, यहाँ पे वी होना था, एक्स है यहाँ वी है, वी होना था। पॉली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल, अब आ जाता है पॉली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल, ठीक है। नो टू इन्होंने देखो पॉली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल इनको एक साथ याद कीजिएगा, और एक है आपका हुंड्स प्रिंसिपल और बाहू प्रिंसिपल, ये सिमिलर चीज़ें बताते हैं। तो पॉली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल बताता है कि no two electron in atom can have the same set of four quantum number. देखो हमने कौन से क्वांटम नंबर पढ़े, एक पढ़ा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, एक पढ़ा हमने एजिमुथल क्वांटम नंबर, ठीक है, एक पढ़ा हमने magnetic quantum number, magnetic quantum number, एक पढ़ा हमने स्पिन क्वांटम नंबर, ठीक है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर और एक पढ़ा हमने स्पिन क्वांटम नंबर। तो ये बोल रहा है कि किसी भी नो टू इलेक्ट्रॉन, किसी भी इलेक्ट्रॉन के लिए जो दो इलेक्ट्रॉन है, कोई भी दो इलेक्ट्रॉन है, उनका same same four set of quantum number same नहीं हो सकते। मान लीजिए ठीक है, मान लीजिए ये है, ये ये है टू एस टू का ये ऑर्बिट है, टू एस टू का ऑर्बिट है ये, इसमें दो इलेक्ट्रॉन भर दिए। अब बोल रहा है कि इस इलेक्ट्रॉन और इस इलेक्ट्रॉन का भी same number, four number quantum number नहीं हो सकते। मान लो हम बोल देते हैं कि इनके लिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या है, एन टू है, दोनों के लिए टू है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ठीक है। अब हम बोल दें कि इसके लिए एजिमुथल क्वांटम नंबर एल क्या है, दोनों के लिए एजिमुथल क्वांटम नंबर क्या है, एस है, दोनों के लिए ही एस है, ठीक है। हम बोल दें इनके लिए कि इन मैग्नेटिक क्वांटम नंबर क्या है दोनों के लिए, ठीक है, तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर दोनों के लिए क्या है, दोनों के लिए ही क्या है, ज़ीरो, दोनों के लिए क्या है, एस के लिए होता है तो एस के लिए क्या होता है, ज़ीरो, तो दोनों के लिए क्या है, ज़ीरो ही है, क्योंकि एक ऑर्बिट है, ठीक है। अब हम बोल देंगे स्पिन क्वांटम नंबर क्या है, देखो तीनों तो ये सेम आ गए, तीनों तो सेम आ गए, परंतु स्पिन क्वांटम नंबर क्या है, स्पिन क्वांटम नंबर क्या है दोनों इनके लिए स्पिन क्वांटम नंबर क्या है, एक के लिए होगा पॉजिटिव वन बाय टू, एक के लिए होगा नेगेटिव वन बाय टू। तो देखो चारों एक कभी सेम नहीं आएंगे, एक में नेगेटिव हो जाएगा, एक में पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये बोलता है ये प्रिंसिपल कि no two electron have the atom have the can have the same set of four quantum number, ठीक है, no set of quantum number. तो मुझे लगता है आपको ये समझ आया होगा कि चारों प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, चारों जो क्वांटम नंबर है वो सेम नहीं हो सकते किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन के लिए, डिफरेंस होगा ही होगा, ठीक है। ये आपको समझ आ गया होगा दोस्तों। तो आगे चलते हैं। An orbit can have a maximum two electron and they must have opposite spin, ठीक है। अगर can have a maximum two electron and they have must opposite spin, तो उनका अपोजिट स्पिन अगर उनमें है भी सिमिलरिटी तो उनका अपोजिट स्पिन होंगे, जैसे मैंने आपको बताया कि उनमें अपोजिट स्पिन तो होंगे ही होंगे। अब number of subshell in nth shell क्या होता है, एन, ठीक है। Number of orbi number of orbital in a subshell, देखो कितने नंबर ऑफ ऑर्बिटल होते हैं एक सब शेल में, कितने नंबर ऑफ ऑर्बिटल होते हैं वो कैसे निकालोगे आप, टू एल प्लस वन, कितने से निकालोगे, number of orbit orbitals in a subshell कैसे निकालोगे आप, क्या फॉर्मूला है, टू एल प्लस वन, ठीक है। मान लीजिए आप, मान लीजिए आप एस के लिए, मान लीजिए आप निकाल रहे हैं एस के लिए, एस के लिए तो एस का क्या होता है ज़ीरो, तो टू एल में जीरो डालो प्लस वन, तो इसका जीरो बन गया, तो कितना हो गया इसका ऑर्बिट, वन हो गया, ठीक है, नंबर ऑफ ऑर्बिट। अब मान लो आप पी के लिए निकालोगे नंबर ऑफ ऑर्बिट, तो टू पी के लिए हम वन लिखते हैं, वन प्लस वन, तो टू प्लस वन थ्री, तो थ्री ऑर्बिट हो गए, ठीक है। अगर हम डालेंगे डी का डालेंगे तो डी के लिए हम क्या लिखते हैं, एस पी डी, टू लिखते हैं डी के लिए, तो इसमें डालो फॉर्मूले में two into two plus one, तो कितने हो गए पाँच, तो नंबर ऑफ ऑर्बिट कितने होते हैं, पाँच ही बनाते हैं ना, पाँच बॉक्सेस बनाते हैं आप डी के लिए, तो यहाँ से ये क्लियर हो गया। अब number of orbit in N S shell, कितने नंबर ऑफ, अच्छा अब number of electron in sub shell, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं सब शेल में, जैसे कि जैसे कि ठीक है आपका एस के लिए, एस के लिए जीरो लिखते हैं आप, ठीक है, एस के लिए हम जीरो करते हैं तो सब शेल है ये, तो इसमें कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आएंगे, तो two into two L, L तो जीरो होता है प्लस वन, ठीक है, तो ये तो जीरो बन गया। तो अब इसको गुना करो टू से तो आ गया टू, तो दो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब पी के लिए आप वन लिखोगे तो टू इंटू टू डालो फार्मूले में वन प्लस वन, तो two into two plus three, three into two six आ जाएंगे, सिक्स आ जाएगा, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं पी सब शेल में। तो बस टू एल प्लस वन में टू इंटू कर दो और, क्योंकि हर में टू इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, तो दो से इंटू कर दिया इन्होंने इसमें। Number of orbit in N S shell, कितने नंबर ऑफ ऑर्बिट होते हैं एन एस शेल में, तो एन स्क्वेयर ऑर्बिट होते हैं एन एस शेल में। Maximum number of electron in N S shell, कितने number of maximum number of electron होंगे एन एस शेल में, तो टू एन स्क्वेयर। कितने होंगे नंबर ऑफ ऑर्बिट, कितने होंगे एन एस शेल में, टू एन स्क्वेयर, ठीक है, कितने होंगे, टू एन स्क्वेयर होंगे। ये भी, ये सब इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सब एक ना एक बार आई है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये, ये इंपॉर्टेंट है। तीन number of maximum number of electron in N S shell ये आया है two N square. Maximum number of orbit in sub shell two L, two into two L plus one और टू एल प्लस वन, ये पता होना चाहिए आपको। अब इसमें एक बात है एनर्जी, अगर आपको पता क्या लगना है कि वन कौन सा, कौन से वाला पहले भरना है, one S two, two S two, two P six, ठीक है, two S three S two, three P six, three D six, three D ten, तो आपको पता करना कौन सा, तो उसका फार्मूला होता है N plus one. Energy, energy level से पता करेंगे हम, जिनकी एनर्जी कम होगी वो पहले भरेंगे, जिनकी एनर्जी ज़्यादा होगी वो बाद में भरेंगे। इसको आगे थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा। एनर्जी डायरेक्टली इन्वर्सली प्रोपोर्शन होती है स्टेबिलिटी की, जिसकी एनर्जी ज़्यादा उसकी स्टेबिलिटी कम, ठीक है। अब आ जाता है हुंड प्रिंसिपल, हुंड्स प्रिंसिपल। हुंड क्या बोलता है, first fill one electron in orbit. ये क्या बोलता है कि पहले वन वन इलेक्ट्रॉन भरेगा हर ऑर्बिट में, जैसे ये है पी का है, ठीक है, तो उसमें अगर आपका तीन इलेक्ट्रॉन है तो एक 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 भरेगा, तब चौथा भरेगा, तब पांचवा, तब छठवां, तो पहले वन इलेक्ट्रॉन भरेगा। ये बोलता है हुंड्स रूल, पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, आते हैं सीधे। अब बाहु प्रिंसिपल क्या बोलता है, electron first occupy the lowest energy orbit available to the enter into higher energy level. देखो जो मैंने आपको फार्मूला बताया एन प्लस एल वाला पीछे, ठीक है, तो ये बोलता है अब बाहु प्रिंसिपल की पहले क्या जिनकी एनर्जी कम होगी वो पहले भरेंगे। जैसे कि मैं बोलूँ थ्री डी, ठीक है, और फोर एस में पहले कौन से किस में इलेक्ट्रॉन जाएगा, तो इसका एनर्जी लेवल चेक करो, एन के एन क्या है, थ्री है, एल क्या है इसका, डी, डी के लिए क्या लिखते हो आप, two S P D two, तो इसका एनर्जी कितनी आ गई, पाँच आ गई, ठीक है। फोर एस के लिए देखो फोर, एस के लिए क्या लिखते हो जीरो, तो इसकी आ गई फोर, तो पहले कौन सा भरेगा, फोर एस भरेगा, तब थ्री डी भरेगा आपका। तो एक ऐसे पता लगता है, और बहु प्रिंसिपल से पता लगता है कि कौन से इलेक्ट किस किस ऑर्बिट में पहले आपके इलेक्ट्रॉन जाएंगे, ठीक है दोस्तों।
और आगे चलते हैं, हाफ फील्ड और फुली फील्ड होता है एक्स्ट्रा स्टेबल। जो आपका डी डी ग्रुप है, एस पी डी ग्रुप है, उसमें कॉपर और क्रोमियम है, ठीक है। तो उसमें कॉपर में क्या है, four S two three D nine, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या होता है, हाफ फील्ड होना अपने को मंजूर करता है। क्या करता है, एक एस एक इलेक्ट्रॉन डी को दे देता है और इसकी इलेक्ट्रॉन कन्फिगरेशन हो जाती है three D ten four S one, three D ten four S one कर देता है ये, और ये हाफ फील्ड हो जाता है और यहाँ फुली फील्ड, तो ये एक्स्ट्रा स्टेबल हो जाता है। वैसा ये क्रोमियम में करता है, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है, फोर एस वन और थ्री डी फाइव में ये कन्वर्ट हो जाता है, और ये इंपॉर्टेंट है, इसे भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आई होगी। इसमें सभी इंपॉर्टेंट था। अबाउ प्रिंसिपल, हुंड्स प्रिंसिपल, ये सारे formulas, Pauli exclusive principle, uncertainty principle जो मैंने पढ़ाया आपको, magnetic azimuthal principal quantum number, बहुत इंपॉर्टेंट है टॉपिक है, ठीक है। बाकी आपको ये पता होना चाहिए कि ये पता होना चाहिए कि जो Electromagnetic Radiation है वो ड्यूअल बिहेवियर शो करती है, वेव नेचर और principal nature, particle nature, sorry particle nature में वो कौन से शो करती है ये भी, और वेव नेचर में कौन कौन से शो करती है ये भी पता होना चाहिए दोस्तों आपको। बाकी आपको ये, आ, ये वाला डायग्राम याद, डायग्राम मतलब कि radio waves, microwaves, infrared wave, violet x-ray कैसे काम करते हैं, किस तरह किसकी वेवलेंथ ज़्यादा है, किसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, ये पता होना चाहिए दोस्तों। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आधे घंटे की बन चुकी है। तो जो अब हमारा टॉपिक इसमें बचा है स्पेक्ट्रम, हाइड्रो, हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, तो ये हम अब अगली वीडियो में करेंगे, ठीक है। इसके मेरे पास नोट, नोट्स बहुत पुराने थे तो मैंने इससे ही उनकी पिक लेके डाल दी है इसमें। तो हम इसमें से जो जो मेन मेन पॉइंट है मैं वो बताते चलूँगा, आप नोट करते चलेगा अपने पास, वीडियो को पॉज करते देखते चलेगा इस वीडियो को। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊँगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और इसमें से कुछ ना कुछ पेपर में ज़रूर आएगा दोस्तों। तो दोस्तों आ, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएँ, अगर पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में जाके कुछ ना कुछ कमेंट कीजिए, यस नो, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, मुझे पता तो लगे, कमेंट ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों से कराइए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय, टाटा।